दोस्तों, भारत सरकार एक ऐसी गवर्नमेंट योजना चला रही है जिस योजना के अंतर्गत एक गवर्नमेंट आईडी कार्ड बनाया जाता है और अगर आप लोग भी इस गवर्नमेंट आईडी कार्ड को बनवा लेते हैं तो आप लोगों को तीन हजार रुपये महीने मिलना स्टार्ट हो जाता है। और दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत इस गवर्नमेंट आईडी कार्ड को बनवाने के लिए आप लोगों को कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आप लोग घर बैठे ही अपने लैपटॉप या फिर मोबाइल फोन से ही इस कार्ड को ऑनलाइन ही बना सकते हैं और ऑनलाइन बनाने के बाद में आप लोग इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से इस गवर्नमेंट आईडी कार्ड को ऑनलाइन ही घर बैठे खुद से बना सकते हैं और इसके बाद में आप लोग भी गवर्नमेंट की तरफ से तीन हजार रुपये महीने प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को करना क्या है, इस वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है और सबसे पहले आपको कमेंट करके ये बताना है कि आप लोगों को अभी तक गवर्नमेंट की किसी भी योजना का लाभ मिला है या फिर नहीं मिला है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है मानधन योजना। इतना टाइप करने के बाद में सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद में जो भी पहला लिंक आपको दिखाई देगा आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपको यहाँ से इसे कट कर देना है। इसके बाद में आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सर्विसेज और इसके जस्ट नीचे ही एक ऑप्शन मिलेगा न्यू एनरोलमेंट। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। पहला ऑप्शन है सेल्फ एनरोलमेंट, दूसरा C S C B L E और तीसरा एडमिन लॉगिन। तो हम यहाँ पर खुद से ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे, इसलिए हम सेल्फ एनरोलमेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर को एंटर करना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आपने जो भी मोबाइल नंबर एंटर किया है इस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। वो ओ टी पी आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसका डैशबोर्ड आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सर्विसेज, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको एनरोलमेंट, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पर तीन योजनाएं आ जाएंगी, जिसमें कि सबसे पहली योजना है प्रधानमंत्री shram yogi mandhan yojana. तो दोस्तों, अगर आप लोगों को तीन हज़ार रुपये महीने चाहिए तो आप लोगों को इसी योजना में ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको जो पहली वाली योजना है इसी के ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपका ई श्रम कार्ड बना हुआ है या फिर नहीं बना है। तो इस योजना का लाभ लेने के लिए आपका ई श्रम कार्ड बना हुआ होना चाहिए। तो आपको यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इस योजना में किस तरह से ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करना है पूरा फॉर्म आप लोगों के सामने खुल के आ जाएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों इस फॉर्म को आप लोगों को टोटल सिक्स स्टेप में कंप्लीट करना है। ऊपर की साइड में आप देख सकते हो। तो सबसे पहले स्टेप में आप लोगों को यहाँ पर अपनी कुछ पर्सनल डिटेल को फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ पर अपने नेम को एंटर करना है। जो भी आपका ई श्रम कार्ड में नाम है सेम टू सेम नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपने डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है। जो भी आपके ई श्रम कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है सेम आपको फिल करना है। यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है और आधार नंबर एंटर करने के बाद में वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो आधार कार्ड है वह वेरीफाई हो जाएगा। आपका जो नेम है वह आधार कार्ड वाला ही ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है, मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है और इसके बाद में वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर भी आपका वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद में कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको अपने एड्रेस को फिल कर देना है। एड्रेस में सबसे पहले तो आपको अपनी स्टेट का नाम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये जो योजना है ये भारत के सभी स्टेट में चालू है, तो आप लोग किसी भी स्टेट में रहते हो सभी स्टेट से आप लोग इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में आपके एरिया का जो भी पिन कोड है अपने पिन कोड को यहाँ पर एंटर करना है। और इसके बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है do you belong to north eastern region, तो अगर आप लोग इसमें से बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अदर डिटेल्स को फिल करना है, जिसमें कि आपको यहाँ पर अपने ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट कर लेना है। ऑक्यूपेशन की पूरी लिस्ट आ जाएगी। अब आप जो भी काम करते होंगे इस लिस्ट में से आपको अपने काम को सिलेक्ट कर लेना है। अगर इस लिस्ट में आपका काम नहीं मिलता है तो यहाँ पर आप लोगों को अदर का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप अदर वाले ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप N P S, E C I S या फिर ई पी एफ ओ के मेंबर हैं। अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद में अगर आप लोग इनकम टैक्स पेयर हैं तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर कंसेंट देना है और इसके बाद में आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इसके बाद में आप लोगों के सामने सेकेंड स्टेप आ जाएगा। अब सेकेंड स्टेप में आप लोगों को यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट की डिटेल को फिल करनी पड़ेगी। अब बैंक अकाउंट में आप लोग उसी बैंक अकाउंट को देंगे जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोग इस योजना का पैसा लेना चाहते हैं। इसके बाद में तीसरे स्टेप में जब आप लोग आ जाएंगे, यहाँ पर आप लोगों को डाउनलोड मैंडेट फॉर्म, यहाँ पर आपका जो भी एक फॉर्म है उस फॉर्म को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में उसे फिल करेंगे। फिल करने के बाद में आप लोगों को इस फॉर्म को चौथे स्टेप में अपलोड कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इस वाले पूरे फॉर्म को फिल करके अपलोड करेंगे, यहाँ पर दो स्टेप और रह जाएंगे, जिसमें कि पांचवा स्टेप है आपको पेमेंट करनी है और इसके बाद में अपने कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। अब पेमेंट आप लोगों को किस तरह से करनी है, कितनी क्या पेमेंट करनी है, कितनी एज पर आप लोगों को कितनी पेमेंट करनी है, उसका पूरा चार्ट मैं आप लोगों को डिस्प्ले पर दिखा देता हूं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये है आपका पूरा कंट्रीब्यूशन चार्ट और इसी चार्ट के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पर मंथली पेमेंट को कंप्लीट करना है।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एंट्री एज देख लेनी है। जिस भी दिन आप लोग इस वाले फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो उस दिन आपकी एज कितनी कंप्लीट होती है, तो उस एज को सबसे पहले तो इस लिस्ट में से आप लोगों को देख लेना है। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसकी उम्र पच्चीस साल कंप्लीट हो चुकी है और वह पच्चीस साल की उम्र में इस वाले फॉर्म को फिल कर रहा है, तो उसको यहाँ पर अपनी तरफ से हर महीने अस्सी रुपये कंट्रीब्यूट करने पड़ेंगे और इसी के साथ में हर महीने गवर्नमेंट भी आप लोगों को अस्सी रुपये अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करेगी। टोटल मिलाकर के आपके एक सौ साठ रुपये हो जाएंगे। अब दोस्तों ये जो अस्सी रुपये महीने का पेमेंट है ये आप लोगों को साठ सालों तक कंप्लीट करना होगा और इतने ही रुपए गवर्नमेंट भी कंट्रीब्यूट करेगी। और टोटल मिलाकर के जब आपकी साठ साल उम्र हो जाएगी इसके बाद में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर तीन हज़ार रुपये महीने मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को अपनी एज वाइज पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद में जिस जितनी आपकी एज होगी उसी हिसाब से गवर्नमेंट भी आप लोगों को उतनी ही कंट्रीब्यूट करेगी। और इसके बाद में यहाँ पर जैसे ही आपकी साठ साल की उम्र होती है आप लोगों को यहाँ पर तीन हज़ार रुपये महीने की पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ये जो इस योजना का लाभ लेना है तो आपको अभी से ही इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करने के बाद में आपको अपने कार्ड को डाउनलोड कर लेना है और इसी कार्ड के जरिए ही जब आपकी उम्र साठ साल हो जाएगी तो आप लोगों को यहाँ पर तीन हज़ार रुपये की पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं अब आप लोगों को इस योजना से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ चुकी है कि किस तरह से आप लोग गवर्नमेंट की तरफ से ये वाला कार्ड बनवा करके तीन हज़ार रुपये की पेंशन हर महीने प्राप्त कर सकते हैं।